हाई गाईज वेलकम बाक तो दे चैनल शेजा स्टूरी मैं हूँ शेया और आपके लिए लेकर आई हूँ सूट के कलेक्शन 2021 क्योंकि समर्स आ गए तो समर्स को ध्यान में रखते हुए किन कलर्स कुछ बूसकाना चाहिए क्या है ट्रेंड में और क्या-क्या मैंने इस बाद लिया है कुछ सूट्स जो है वो थोड़े से स्टिष्ट है यानि और कुछ है अनिस्टिष्ट है मटीरियल है तो हम दोनों के बारे में बात करेंगे तो चलिए अगर वीडियो पसंद आ जाने तो प्रीज चैमे वीडियो को लाइक शेयर जो करते चाहिए को चाहिए को ज़ा है उसिए के साथ अगर वीडियो होगा तो इन वीडियो को मैं चैनल के दो पर जाए अभी recently लिया है इसका आपने वीडियो भी देखा होगा मेरा Ambrister Hall वीडियो अगर देखा होगा तो उसमें मैंने इस suit के बारे में बात की है A really, really good suit तो चलिए उसके बारे में बताते हैं तो इसमें मैंने pastel colors को बहुत जादा मतलब pastel neon colors को बहुत जादा इसमें include क्या है क्योंकि neon अच्छे भी लगते हैं summer's में और pastel color जो है आखो को बहुत ही soothing लगते हैं बहुत ही cool लगता है आखो को summer's के हिसाब से मेरे हिसाब से बहुत ही perfect है तो फ़र्स वूट यह रहा है बिल्कुल ही pastel shade है olive green color में है कुछ आप पतनी camera पिक कर रहा है या नहीं मैं आपको दिखाती हो यह देखे यह वह color है olive green color इसे printed ऐसा floral print दिये रखा है नीचे के border की तरफ यह देखे और इसी तरह से पूरे suit में दे रखा है और यहां बीच में plane है और साथी साथ में यहां full look अगर मुझे मिलेगा तो मैं देती चलूँगी और यहां पे आपके neck पे और plus यहां पे hands पर भी यह है इस तरह से काम का रखा है आप इसे अपने मन चाहे तरीके से सिलवा सकते हैं पिंक शेड इसे अक्शुली हलकी गाजरी कलर है और इसे के साथ थोड़ा सा पेस्टल शेड जो की suit का में कलर है और श्रिफॉन का बहुत ही soft पटा है तो मैंने अभी सिस्टिज नहीं करवाया है इसके साथ आप पैंट्स को सिलवाओ पैंट्स बॉटम में पैंट आजकल चलते हैं तो वह बहुत अच्छा लगेगा और ankle length तक ही रखिएगा जादा नम भी नहीं रखिएगा short length में आजकल बहुत ही जादा trend में है तो इसके साथ यह बहुत ही अच्छा suit pop जाएगा और आप इसके साथ bell sleeves या फिर umbrella sleeves बनवा सकते हो वह भी बहुत ही जादा trend में है तो यह अच्छा लगेगा तो आप इस तरह के shades ट्राइगा करेंगे again a very favorite मैंने यहाँ पे लिया है cotton silk जो कि बहुत अच्छा लगता है अब किसी light function या पूजा पार्ट में जाते हो तो यह अच्छा लगेगा क्योंकि silk उतना comfortable नहीं होता है समास के लिए but cotton silk एक बहुत अच्छा material है वो मुझे बहुत जादा सही है color actually बहुत ही अलग सा है थोड़ा सा metallic green color है इसका और यह देखे इस तरह से है और इसमें पूरा जो suit में जादा काम नहीं है नीचे bottom इस तरह से दे रखा है गोटा पटी walk है और इस तरह से और यहाँ पे neck के around ही designing दे रखी है इस तरह का circle में gold सा इस तरह का design है और नीचे यहाँ पर बहुत ही सुंदर embroidery है elephant बना है हाथी बना है और इस तरह का मुझे बहुत अच्छा लगता है हाथी बने हुए यह bet sheet हुई साड़ी हुई और इसके साथ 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 सूट में भी यह बहुत अच्छा लग रहा था तो यह overall बहुत अच्छा look appeal कर रहा है तो अगें very good combo और इसके साथ इसका जो है contrast दिया है इसके साथ neon orange color अगें गर्मियों में समझ में बहुत अच्छा लगता है तो यह है neon orange color का bottom के साथ यह silk का इस तरह का दुपटा दे रखा है orange color में तो second suit जो की unstitched है और बहुत ही प्यारा है यह भी suit बहुत अच्छा है को कहीं किसी खास function में ही या कभी-कभी फैनने का मौका मिले बहुत अच्छा है regular use के लिए भी बहुत अच्छा है अब किती पूचा अगेरा में जाते हो तो भी बहुत अच्छा काम करेगा यह और third बहुत ही प्यारा suit है I think I love this suit और यह जो है बहुत ही खुबसूरत color भी है और यह रहा यह color actually यह है neon green color इसमें थोड़ा सा हलका हलका shed है shedded like है इसमें यह देखिए यह इसमें दो color में है और इसमें बहुत ही संदर actually जो plus point है यह है इसका नीचे का border जहाँ पे इन्होंने printed है और नीचे का फिर से यह पूरा part जो है यहाँ पे embroidery कर रखी है और thread work के भी काम है stone work अच्छी तरक इसे बहुत संदर बना रहा है suit को और पूरा काम कर रखा है यहाँ पे neck की भी designing है इस पूरा suit semi stitched है actually यह suit और इसकी interesting part है इसकी sleeve sleeves जो है वो printed है और यह देखिए यह बहुत ही अच्छा पूरा कप्ड़ा है ऐसा कुछ नहीं है इसमें कमी है और पी मुझे यह suit इसलिए बहुत पसंद आया था कि आगे का बहुत ही अलग और different work है print work, thread work, stone work, पूरा full suit work जो है और पीछे का अगर मैं आप को दिखा हूँ तो यह पूरा printed है इसका यह look पूरा printed work है यह देखिए और इसकी sleeves में भी पूरा print का रखा है plural print है plural print बहुत ही अच्छ आपील करते है स्वमर्ण में तो वह बहुत ही सही है और इसी के साथ साथ इसका जो है वह भी बहुत ही shadow type में है यह रहां इसका दुपट्टा यह देखिए दो color के shade में है और यह तरह का print मुझे बहुत पसंद आता है और यहां पे लेस से पूरा cover कर रखा है लेस की detailing है तो यह इसका दुपट्टा brown color actually brown cream, gallery, बहुत ही ज़्यादा dark नहीं है यह इस पूरा mirror work कर रखा है यह पूरे suit में जो कि again बहुत अच्छा लग रहा है साथ में इसका यह नीचे का border है यह border में इस तरह का colorful थोड़ा से clothing से इसको detail किया गया है यहां पे फेर thread work है पूरा suit में mirror walk ह और interesting चीज यह है कि इस तरह से इसके neck पे इस तरह का collar type बना हुआ है मतलब पटी लगी है इस तरह की button है और यह button जो है बहुत ही colorful कप्रों में बने हुए है यह देखिए तो यह बहुत ही अच्छा एक कहते ना detail जो किया रखा है बहुत अच्छा है और यह patch work भी कर रखा है तो basically इस suit में mirror work, patch work और इस तरह का neck पे detailing कर रखा है इस वज़े से मुझे यह suit बहुत ही पसंद आया था तो again अब मुझे बहुत संदर लगा था और खास बाग है इसके साथ इसका दुपट्टा भी बहुत खुबसूरत है यह net का पूरा दुपट्टा है और यहाँ पे दे अच्छा लगाया है तो यह बहुत अच्छा लग रहा था जिसको कहते हैं न हम कहीं कहीं किसी function वगेरा में जाने में तो यह सब दुपट्टा अलग से भी आप बहुत अच्छा लगता है इस तरह का दुपट्टा और इसे के साथ यह suit भी बहुत अच्छा लगेगा आप यह बहुत लिया न तो यह एक suit के साथ दो पीस थे आप अच्छुली यह जैसा हमारा उपर का टॉप बॉटम होता है इसमें दो सूट है एक ही बॉटम है तो जिसका पहला बॉटम पहला सूट यह है और ब्लू कलर का अगेन कॉटन है सारे सूट मेरे कॉटन यह कॉटन सिल आधा नेवी ब्लू कवरमें और इसीतरह का एक से मिरे पास इसी कपन के साथ ऐसी यहलो कट़ यह च negócio में रेड ऱप्र वॉटे रखा और यह पूरा आईसा नीचे के तरफ बॉडर है आउर इसी डरेड बॉटन को का कह स्सक् sugg He इसके इंट्रेसिंग पार्ट ये है कि इसका दुपट्टा भी एक है और बॉटम भी एक है और ये सूट बहुत जादा महगा भी नहीं था तो मैंने ट्राइ करने के ले कि हाँ ये कैसा है बस इसलिए ले लिए मैं सुच आपके साथ श्याद कर दू तो ये इसका दुपट्टा है और ये इसका बॉटम है इसकी का दो सूट का प्लें तो ये है मेरे नौन-सूच मैटेरियल है सूट का और जिसके मुझे stitch करवाना है जल्दी से मैंसे stitch करवाना के भी आपके साथ share जरूर करूँगी और चलिए अब हम stitch वाला इसी पार्ट में करना है या नहीं करना है वोदो मैं editing के वक्त बताऊंगी बट बट प्लीज अगर वीडियो अच्छी लग जाए ना तो प्लीज में चाहिए को subscribe, like, share, शभू करते जाएएगा और next part अगर होगा तो प्लीज नेक्स वीडियो में देखेगा तो प्लीज थैंक यू, bye bye, love you, see you soon